बॉर्णिंग क्लास फोर्ट आज में आपको आपकी मेरी गोल्ड का फर्स चेप्टर पढ़ाऊंगी और ये एक पोयम है वेक अप देखे अमें इसको आपको हिंदी में एक्सपेंड करूंगी वेक अप मतलब उठ जाओ जाग जाओ देखो कितना सुन्दर दिन है ओ प्लीज गेट अप प्लीज आप उठ जाओ इसमें बच्चे को उठा रहे हैं और आप उठो और बाहर आओ खेलने जाओ पेडों के उपर बैट के गाना गारी है चिडीय कैसे गाना गाती है चीँ चीँ करके and you can hear the buzzing bee buzzing bee मक्खी कैसे करती है भिन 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 करती है न उसी तरह की अवाज मक्खी निकाल रही है सभी लोग उठ चुके हैं और आप भी उठ जाएए wake up, wake up it's a lovely day फिर से वोई लाइन रेपीट हुई है उठो, उठो देखो कितना सुन्दर दीने और हमारे साथ खेलो it's too much late to lie in the bed बहुत देर हो चुकी है और बिस्तर में लेटे लेटे आपको बहुत देर हो चुकी है so hurry up you sleepy head बोल रहे हैं कि अब सोने का समय निये जल्दी से आप उठ जाओ you sleepy head sleepy head means आप देखने में ऐसे लग रहे हो कि आपको बहुत जादा नीद आ रही है ठके वे हैं बच्चा wash and dress नहाओ और अच्छे कपड़े पहनो and come on out और बहार आओ everyone is up and about सभी लोग उठ चुके हैं और सभी बहार आचुके हैं और सब खेल रहे हैं बच्चे the cow, the horse, the ducks बच्चे ही नहीं चिडिया, पंचीज सब खेल रहे हैं यहां तक की गाए, घोडा, बतक and sheep और यह सब भी उठ चुके हैं the tiny little chicken चीप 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 वेक अप tiny में मुर्गी के बच्चे कितने बड़े होते हैं बहुत ही छोटे होते हैं वो भी उठके, क्या कर रहे हैं चीप चीप कर रहे हैं, आवाज निकाल रहे हैं यह poem लिखिये C. Fletcher 4th class student आप क्या करेंगे अब आज की date डालेंगे heading डालेंगे wake up और यह वाली 6th line plus यह वाली 6th line up to here आप इसको notebook में write down करेंगे plus आप यह picture बनाएंगे sun की और is boy की चलिए, new words देखिए new words हैं, lovely lovely का मतलब बहुत ही प्यारा, सुन्दर, beautiful buzzing buzzing मतलब वो मख्या कैसी आवाज निकालती हैं वो ही आवाज sleepy head sleepy head सोयावा लगना बच्चा बहुत ही ज्यादा थकावा tannis, tannis means बहुत छोटा आज आपका यही काम है आज आप यह वाली 6th line plus यह 6th line plus यह new words you will write down on your notebook ओके कल में आपको इसके आगे का chapter कराऊंगी oke ईष्चाल का लवाज दोपे ग्चाल हूब Prag